जो भी हो रहा है सामने हो रहा है वायिरिंग कटिंग बता कए कर रहे हैं कि हाइड कर लिया हमने वायर कर दिय कर दिया जो भी है इन्हों ट्रांस्परेंट तो आज जो हमारे पास गाड़ी है, यह है किया की CELTOS 2022 का यह model है और 1.5 लिटर्स का 4 से अंडर नाशड आशड़ेटिस में इंजिन आता है यह जो इंजिन इस गाड़ी में है, यही सेम इंजिन किया कैरंस में भी आता है आपकी क्रेटा में भी आता है और वर्ना में भी आता है तो आज हमने इस गाड़ी में लगाई है Government Approach BS6 Kit एक बार मैं आपको दिखाया था हूँ कि हमने इस गाड़ी में CNG Kit का Installation किस तरह से किया है CNG Kit के क्या-क्या Parts कहां का लगे हैं और उनके Functions क्या क्या है तो यह हमारा CELTOS का Engine बे तो शुरुबात करते हैं एक बार Filling Valve से यह हमारा Filling Valve है इसके तरह हम गैस बढ़ते हैं यह Reducer है Reducer काम होता है सिलेंडर साने वाली High Pressure Gas को गाड़ी के Codding इस प्रेशन में Convert करना साथ में यह Gage है यह जगाम होता है जो Switch होता है हमारा गाड़ी में CNG का उसमें indicate करना कि गाड़ी में भी कित्ती गैस है हमें कब next refill कराना है यह हमारा Map Sensor CNG सिटम का यह हमारे इंजेक्टर रेल्स हैं इंजेक्टर यह से काम होता है इंडिविजुली ग्यास को इंजेन में पंप करना मारकेट में एक मित है कि भाई अगर 8 इंजेक्टर पेट्रोल कार है मलब पेट्रोल पे इस गाड़ी में जैसे 8 इंजेक्टर आते हैं तो CNG के भी 8 ही इंजेक्टर लगे होंगे तब ही गाड़ी अच्छा परफॉर्म करेगी तो मैं अपनी कई सारी वीडियो में जो मैंने सेल्टोस या वरना या क्रेटा की बनाई है उनमें ये चीज़ क्लियर की है देखिए एक ग्जामपल देता हूँ अगर आपको एक रोटी की भूक है तो अगर आप एक रोटी खाते हैं बड़ी तो आपकी भूक मिट जाएगी या अगर आप दो छोटी छोटी रोटी खाते हैं तो भी आपकी भूक मिट जाएगी तो आपकी जो रिक्वाइरमेंट है उतनी ही आपको ज़रूरत है रोटी की यह एक example था मेरा कहने का मतलब यह है जितना CNG हमें engine को smooth operations के लिए देना है वो आप चाहे 4 injector वाला rail लगाएं या 8 injector लगाएं मतलब double rail लगाएं जितनी requirement है tuning के थूझ तूझ उतनी ही gas engine में block में combustion chamber में जाएगी ऐसा नहीं है कि 8 injector लगे होंगे तो जादा gas जाएगी और 4 injector लगे है तो कम gas जाएगी हमें combustion के लिए जो proper air fuel ratio है उसको tune करना होता है ताकि गाड़ी में जो combustion हो रहा है वो proper हो अगर हम जादा gas डाल देंगे तो भी missing आएगी गाड़ी में अगर हम कम gas देंगे तो भी missing आएगी तो ये जो एक मित है ना लोग मुझको phone करके पूछने की सार आप 4 injector लगा होगे की 8 injector लगा होगे तो देखिए ये एक बहुत अलजीवो गरीब सी बात है ये रोटी वाले example से आपको मेरे खाल से आपका थोड़ा बहुत doubt clear हो गया होगा तो 4 लगे या 8 लगे गाड़ी की tuning सही होगी तो 4 पे भी same performance होगा 8 लगे होगे तो भी same performance होगा मैंने कुछ वीडियो पहले भी बनाई है सेल्टॉस की जिसमें की और से किट लगी भी है, 8 injector लगे है सब कुछ लगावा है, loaded है, dynamic भी लगावा है सिर्फ tuning की मैंने और गाड़ी सेट होगई एक वीडियो सेल्टॉस की है मैट बलाक कलर की सेल्टॉस है आप वो वीडियो देख सकते हैं reference के लिए तो खेर ये तो होगए हमारे injector rails अब आ जाते हैं पीछे की तरफ यह हमारा ECM है, यह जो ECM है सारा खेल इसी का है यह 8 injector वाला ECM है इसमें हमने कोई extra device नहीं लगाया है बाकी के गाड़ी के चार injectors को handle करने के लिए तो होता क्या है देखे, इस गाड़ी में जो हमने ECM लगाया है यह specially designed है, 8 injectors को handle करने के लिए अगर आप 4 injectors वाला ECM लगाते है तो साथ में आपको एक छोटा सा device अलग से लगाना पड़ता है जो गाड़ी के बाकी के चार injectors को handle करता है दिक्कत उसमें भी कुछ नहीं है अगर कोई installer वो लगा रहा है आपकी गाड़ी में तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है performance आपकी गाड़ी की same आएगी costing में हाँ थोड़ा फरक आएगा ये वाला ECM वाली जो kit है वो थोड़ी सी expensive है वो वाली आपको थोड़ी सी सस्ती पड़ेगी तो वो आपके उपर अगर आप थोड़ी cost cutting करना चाते हैं तो वाली ECM के साथ लगा सकते हैं चार इंजक्टर वाले ये आठ इंजक्टर वाला है चार इंजक्टर वाले के साथ एक extra device लगेगा वो थोड़ा सा extra cost करता है मगर इस से आपको थोड़ा सा cheaper side to पड़ेगा वो आपके अपना अपना call है हर customer की अपनी preference होती है कोई कहता है थोड़ा budget friendly हो जाए कोई कहता है budget की issue नहीं है वो सबका अपना preference है तो ECM basically इसमें जो भी हम tuning करते हैं ECM में save होती है और जो भी parts गाड़ी में CNG के लगे होते हैं उन सब को command भी ECK through दी जाती है तो ये तो सारे parts थे हमारे CNG kit के ECM हो गया injector rail हो गया, map हो गया, reducer हो गया gauge हो गया और filling wall हो गया इसके अलावा जो हमने इसमें add-ons की है एक हमने इसमें CNG filter लगाया है ताकि engine में किसी भी तेहां की impurities ना पहुँचे साथ में इसमें एक dynamic advancer लगाया है dynamic advancer basically गाड़ी के crank, cam, throttle or map sensor के साथ मिलके गाड़ी की performance पर इंप्रूव करता है यह software based device है इसकी performance, delivery, output बहुत smooth होता है इस गाड़ी में static advancer भी अच्छा काम करता है मगर dynamic के साथ बहतर performance आती है static के मुकाबले अगर उसमें भी budget का आपका issue है तो आप normal advancer भी लगा सकते हैं बहुत अच्छी चलती है मैंने बहुत सारी karen's की video डाल रखी है अपनी channel पर इसमें की normal advancer के साथ गाड़ीयां चल रही है और एक एक डेटर साल हो चुका है उनको चलते वे बिना किसी issue के तो यह तो गया dynamic advancer wiring की quality आप देख सकते हैं प्रपर्ली स्लीवड हमने इसमें wiring की है wiring की quality जिती अच्छी होगी future में wiring के चलते किसी भी तरह का fault या error आने के chances कम से कम रह जाते हैं साथ में हमने इस गाड़ी में जितने भी connections की हैं वो सारे soldering के through किये हैं coupler to coupler नहीं किये हैं क्योंकि coupler किसी भी reputed brand के नहीं आते हैं वक्त के साथ उनमें losing हो जाती है carbon आ जाता है current का flow तूटता है और गाड़ी में missing के issues आ जाते हैं soldering में क्या होता है हम tar को अपने हाथों से properly twist करके हम उन्हें जोडते हैं बात में उसके उपर soldering करते हैं तो उसमें जादा अच्छा current का flow बनता है तो ये वज़ा है couple to couple ना करने की साथ में हमने इसमें coolant connection भी नहीं की है क्योंकि owner का कहना था मुझे coolant connection की ज़रुवत नहीं है मेरी गाड़ी डेली NCR में ही चलती है और coolant connection से reducer की life में 10-20% life कम हो जाती है बागी coolant connection का फायदा उन लोगों के लिए जो बहुत frequently highway पे रहते हैं सर्दियों में तो इसके उपर icing हो जाती है icing हो जाती है तो जो हमारी CNG होते है उसका flow थोड़ा सा restrict हो जाता है जिसके वैसे गाड़ी की performance खराब हो जाती है अगर आप regularly highway पे रहते हैं ठंडे मौसम में तो आप coolant connection जरूर करा है अगर आप normal city में चलते हैं और Delhi NCR में रहते हैं तो आपको coolant connection की जरूरत नहीं है यह आपको सोचना है कि coolant connection की आपको जरूरत है कि नहीं तो यह तो हो गए हमारे सारे parts CNG kit के आप देख सकते हैं कुछ भी चीज़ आपको outlock place नहीं मिलेगी अब एक बार मैं आपको boot space दिखायता हूँ सेल्टॉस में कितना बचता है CNG का cylinder लगने के बाद तो यह हमारा सेल्टॉस का boot space और आप देख सकते हैं अच्छा खासा luggage area आपको मिल जाता है यह गाड़ी का original जो board लगा होता है stepney के उपर यह वो है और अच्छा खासा luggage area आपको मिलता है cylinder मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ इस गाड़ी में उस cylinder है यह है 12 kg का मतलब कि 60 liters का stand की quality आप देख सकते हैं proper pipe वाला में इसमें stand लगाया है साथ में इसमें rubber gripping भी की है साथ में ducting भी है if in case cylinder में over filling हो जाती है तो gas automatically बाहर चली जाएगी cabin में gas की smell नहीं आएगी जो भी हम net bolts यूज करते हैं वो high quality bolts होते हैं nuts हमारे self locking होते हैं एक बार अगर tight हो जाते हैं तो खुद से कभी loose नहीं होते हैं तो यह तो होगे हमारा boot space और engine में तो मैंने आपको दिखाई दिया अब एक बार गाड़ी के owner से पूछ लेते हैं कि उनका क्या feedback है तो sir आप थी cell toss में बहुत लंबी discussion के बाद आज CNG लग गई तो सारा काम आपके सामने हुआ काम आपको कैसा लगा काम जैनुवन एक नमबर बिल्कुल transparent जो भी हो रहा सामने हो रहा है wiring cutting जो भी है बता के कर रहे हैं कि भाई हाइड कर लिया आपने wire card दे कर दे कर दिया जो भी है इसम ट्रांस्परेंट जाड़ी इस दिम स्मूथ चल रही है स्रोटरिंग किसे नहीं करी रोलिंग आप नहीं की आज में शौक शौक में मैंने स्रोटरिंग कर दी खेर नसे लड़के ही करते हैं तो अभी चल आई आपने चलने में कोई दिक्कत परिशानी as if now smooth तो देखे सर साटिसफाइड है और बहुत confused भी थे इन्होंने बहुत सारी जगाओं पर बात भी किसी के कुछ रिव्यूज थे किसी का कुछ था कि यह लगा लो वो लगा लो बहुत सारे बहुत confused थे finally confusion की दूर हुए आज यह हमारे पास आए हमने इसमें CNG लगाई and he satisfied देखिए मारकेट में जो hits है वो सब जगा सेम यही है और जो भी काम होता है वो layout के according ही होता है बस the thing is कि कौन किस के पास कैसे technicians हैं tuning किस तरह से होती है उस चीज का सारा major role है तो installation अच्छी हो तो बहुत अच्छी बात है गाड़ी में जो पास तक है उनकी longevity उनकी durability बड़ी रहती है जितनी खुबसूर्ती से काम हो जितनी सफाई से काम हो जितनी स्लीविंग हुई है soldering हुई है यह सब हो तो faults वगारा आने के chances बहुत ज़्यादा कम रह जाते है जहां तक ही बात है देखिए अब हम लोगों ने for example बहुत अच्छे से kit लगा दी soldering भी कर दी, filter भी लगा दिया आपका dynamic भी लगा दिया हर चीज top notch है और गाड़ी के tuning अच्छे से नहीं करी तो यह सब लगाने का कोई फायदा नहीं है यह सब दिखावा है main है कि इस गाड़ी के according मैंने इस dynamic को set किया यदि किया, kit को set किया यदि किया यही dynamic जो है आपका i20 में भी लग जाएगा Swift में भी लग जाएगा, Honda City में भी लग जाएगा किसी भी गाड़ी में लग जाएगा मगर हमें basically इस गाड़ी के हसाब से इसको tune करना तब ही अपना output proper दे पाएगा और गाड़ी का output आपको proper मिल पाएगा तो हर वीडियो में ये बात मैं कहता हूँ कि tuning plays a very major role installation is not a rocket science आप किसी को भी दिखा होगे वो बोलेगा हाँ मैं भी कर दूँगा पर उसको करने के बाद एक example होड़ देता हूँ आप कपड़ा ले लो और एक अनाड़ी टेलर को देता हूँ बाई मैं सौबर में सी दूँगा वो क्या pants हीएगा आपकी और एक आप अच्छे टेलर को दे होगे जो professional हो 500 रुपे लेगा आपकी pants हीएगा उसका धागा भी अलगी होगा उसके hooks भी अलग होगे उसकी zip की quality भी अलग होगी उसकी fitting ही अलग होगी अपड़ा मूँ से बोलेगा कि हाँ जी मेरे को बड़िया कारीगर ने सिला है तो सारा खेल वो ही है कि आप कितनी अच्छी किट ले लो अगर उसको सही कारीगर ने मिला सही ट्यूनिंग ने हुई तो ये सब काम बेकार है तो खैर इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहां खतम करता हूँ अगर आपको भी अपनी गाड़ी में सी एंजी के टिंसौर करानी है या सी एंजी से लेटिट कुछ भी इंक्वाइरी करनी है तो आप मुझसे वाटसाप पर और इंस्टाग्राम पर कनेक्ट कर सकते हैं और अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिये शेयर करिये में चांब सब्सक्राइब करिये और बेल आइकन दमाना ना भूद है